Photo story क्या है, कितनी तरह की Photo Story होती है, किस तरह से करी जा सकती है, सब्जेक्ट किस तरह से चूज करे जा सकते हैं, Photo Story करने के बाद हमें अपनी पिक्चरों के साथ क्या करना चाहिए, और मेरा अपना एक एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा आज की इस वीडियो में। आपका दोस्त, आपका यार, आपका हमदम, आपका प्यार, Ashok Verma. तो सबसे पहले हम समझते हैं कि भैया Photo Story होती क्या है। जैसा कि नाम से हमको पता चलता है कि भाई Photo Story वो एक स्टोरी है जिसको हम Photo के द्वारा अपने दर्शकों तक पहुंचाना चाहते हैं। यानी कि हम एक सब्जेक्ट को चूज करते हैं, उन सब्जेक्ट्स के ऊपर हम कुछ पिक्चर्स खींचते हैं सोचे समझे तरीके से, और उनको हम एक स्टोरी के रूप में अपने दर्शकों को दिखाना चाहते हैं कि भाई ये चीज़ क्या है। सिर्फ पढ़कर ही नहीं बल्कि विजुअली भी समझ सको कि क्या स्टोरी है। लेकिन Photo Story बहुत गहरी है, बहुत सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ता है एज अ Photographer, और बहुत सारी प्रिपरेशन की ज़रूरत होती है। तो Photo स्टोरीज होती कितनी तरह की हैं? देखो भाई, photo stories short term photo stories हो सकती हैं, यानी कि आप जल्दी से उनको कंप्लीट कर सकते हो, और एक होता है लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट कि बहुत लंबा चलने वाला प्रोजेक्ट जो कि मे बी 6 महीने चले, 1 साल चले या 2 साल चले। अब बात आती है कि कैसे स्टार्ट करा जाए एक Photo Story को। अगर आप नए हो और आपको बिल्कुल भी नहीं पता है कि आप किस चीज़ के बारे में Photo Story करो, तो अपने चारों तरफ देखो कि क्या क्या हो रहा है, किस चीज़ के बारे में आप एक कंपाइलेशन क्रिएट कर सकते हो फोटोज़ के द्वारा और जो इजीली एक्सेसिबल हो। तो अपने चारों तरफ ढूंढना स्टार्ट करो, बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आप अपने घर के बारे में एक Photo Story कर सकते हो, अपने पेट के बारे में एक Photo Story कर सकते हो। तो चीज़ें आपके चारों तरफ ही हैं, उन चीज़ों को आपको सिर्फ ढूंढना पड़ा, उस सब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट करना पड़ा और फिर उसके ऊपर काम करना स्टार्ट करना पड़ा। और उसके बाद जब आप एक सब्जेक्ट चूज कर लेते हो तो उसके बारे में रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। सपोज आप एक Photo Story कर रहे हो एक फेस्टिवल के बारे में, ईद के बारे में एक Photo Story कर रहे हो, दिवाली के बारे में या होली के बारे में, तो उसके ऊपर रिसर्च करो कि वो कब आती है, क्या होती है, कौन सी लोकेशंस हैं, कहाँ पर अच्छी पिक्चर्स मिल सकती हैं, कहाँ पर आप जैसा अपने दिमाग में एक Photo Story को लेके चल रहे हो उन चीज़ों को कहां पर अचीव करा जा सकता है, पहले किन लोगों ने इस तरह की Photo Story करी है। इंटरनेट भरा पड़ा है, आप जाकर ढूंढोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी और इससे आप एक अच्छा बेस क्रिएट कर सकोगे जिस Photo Story के ऊपर आप काम करना चाहते हो। जो तीसरा पॉइंट आता है वो ये होता है कि आपको उस Photo Story के ऊपर जब रिसर्च कर रहे हो तो आपको उससे बिल्कुल कनेक्टेड फील होना है, आपको उससे अपना एक कनेक्शन बनाना है। जो चीज आप दर्शाना चाहते हो या जो आपकी आवाज है वही आप अपने दर्शकों तक पहुंचाना चाहोगे। ऐसा नहीं है कि भाई किसी ने कोई Photo Story करी है तो आप भी वो Photo Story करो, चाहे आप उससे कनेक्टेड हो चाहे नहीं हो, क्योंकि एक Photographer जब तक अपने सब्जेक्ट से कनेक्टेड नहीं होगा तो सब्जेक्ट भी उसको वापस वो चीज़ नहीं देगा जो आप उससे चाह रहे हो। इतना ज़्यादा डूब जाओ कि दिन रात सोते जागते आपको सिर्फ वही दिखें, वही तस्वीरें आपके सामने आए जो पिक्चरें आप करना चाहते हो। फिर उसके बाद आता है कि आपने पूरी रिसर्च कर ली, आप उससे कनेक्टेड फील हो गए, आपको पता चल गया कि भाई मैं Photo Story ये वाली करना चाहता हूँ या इस जगह की करना चाहता हूँ या इस सब्जेक्ट के बारे में करना चाहता हूँ। तो अगर वहाँ पर कुछ परमिशंस की ज़रूरत है, कहीं आपको ट्रैवल करना पड़ता है, तो वो सारी चीज़ों का अरेंजमेंट आपको पहले से करके रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि भाई बाद में जाएंगे देख लेंगे, होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। तो आप वो सारी परमिशंस, वो सारे कनेक्शंस, वो सारे कॉन्टैक्ट्स यूज़ करो कि आप उस Photo Story को जब आप कर रहे हो तो आप वो स्मूथली कर सको। और अगला पॉइंट ये है कि आप विजुअलाइज करना शुरू कर दो, उस चीज़ को जीना शुरू कर दो कि आप इस Photo Story को किस तरह से प्रेजेंट करोगे, आप कलर में करोगे या ब्लैक एंड वाइट में करोगे, क्या ट्रीटमेंट देना है, आपको कितनी पिक्चरें चाहिए। तो जब आप शूट कर रहे होगे, जब आप उस लोकेशन पर होगे, तो बहुत सारी चीज़ें आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी। फिर जब ये सारा कार्यक्रम आप कर चुके हो, उसके बाद आता है अगला काम कि शूट स्टार्ट करो। ऐसा कोई शूट है जिसको आप एक ही दिन में कंप्लीट कर सकते हो तो आप एक दिन में कंप्लीट करो। अगर आपको लगता है कि 3-4 दिन लगेंगे, 3-4 दिन में कंप्लीट करो। टेक your time, अच्छे से करो। हो सकता है कि आपको दोबारा उस जगह पर विजिट करना पड़े। अगर कोई ऐसी चीज कर रहे हो जिसके पास आप दोबारा जा सकते हो तो उसको दोबारा विजिट करो। आप ये सारी चीजें करके शूटिंग स्टार्ट कर दोगे। और इन सारी चीजों के साथ साथ मैं आपको एक टिप देना चाहूंगा कि स्टार्ट विथ स्मॉल स्टोरीज। चीजें ऐसी करो जो आप 1-2 दिन में कंप्लीट कर सको, या ऐसी चीजों के ऊपर Photo Story करो जो आप इजीली एक्सेस कर सकते हो, ताकि आपको उसका फील आ सके, ताकि आप एटलीस्ट उस चीज़ को कर सको और बीच में जाकर उस चीज़ को ना छोड़ दो। मतलब अपने कुत्ते के बारे में, अपने घर के बारे में, अपनी दुकान के बारे में, अपने विंडोज़ के बारे में, सनराइज़ के बारे में, सनसेट के बारे में, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जिनको आप सेलेक्ट कर सकते हो और उनके ऊपर एक Photo Story कर सकते हो। जब आपने Photo खींच ली, अब आपके पास बहुत सारी पिक्चरें आ गई। अब आप सोच रहे हो कि भाई मुझे एक फ़ोटो स्टोरीज में कितनी पिक्चर देनी चाहिए या लगानी चाहिए या दिखानी चाहिए। देखो, कोई ऐसी लिमिट नहीं है कि आप अपनी Photo Story में कितनी पिक्चर्स डालना चाहते हो। The core is के आपकी जो फ़ोटो स्टोरीज में पिक्चर्स हैं उनको शॉर्टलिस्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उसको थोड़ा टाइम दो, थोड़ा रुको, अपनी पिक्चर्स को एनालाइज करो, क्या आप वैसी पिक्चर्स खींच सके हो जैसी पिक्चर आपने विजुअलाइज करी थी, और क्या वैसी पिक्चर्स आपकी स्टोरी को जस्टिफाई कर रही हैं, वो नैरेटिव जो आप लाना चाहते हो, जो कहानी आप दर्शाना चाहते हो, दिखाना चाहते हो, वो पिक्चरें आपके पास हैं। वो चाहे 10 पिक्चरें हों, चाहे 12 पिक्चरें हों, चाहे 18 पिक्चरें हों, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक वो पूरी कहानी होनी ज़रूरी है। इस चीज़ के बारे में मत सोचो कि मुझे सिर्फ 5 पिक्चर दिखानी है या 10 पिक्चरें दिखानी है या 20 पिक्चरें दिखानी है। हाँ, पर ऐसा नहीं है कि आप 50 पिक्चरें दिखाओ। जितनी कम से कम पिक्चरें हों लेकिन स्ट्रॉन्ग पिक्चरें हों, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि जो आपका व्यूअर है जब उस स्टोरी को देख रहा है तो वो उसमें डूब जाए, वो एक पिक्चर देखने के बाद दूसरी पिक्चर देखने के लिए मजबूर हो और उसको वो जो कहानी आपने सोची है दिखाने के लिए वो कहानी कन्वे कर पाओ आप। अगर वो जस्टिफाई कर रही हैं 12 पिक्चरें, अगर वो जस्टिफाई कर रही हैं 18 पिक्चरें, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कम से कम पिक्चर रखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको पता है ना, आजकल किसी के पास टाइम नहीं है। <laughs> तो खैर, कम से कम पिक्चरें रखो और वो पूरी कहानी कहने के काबिल होनी चाहिए। जो सबसे बड़ा काम होता है एक Photo Story को प्रेजेंट करने में, वो ये होता है कि आपकी Photo Story कहाँ से स्टार्ट हो रही है और कहाँ पर ख़त्म हो रही है। यानी कि आप अपनी जो पिक्चरें हैं, जो फाइनल आपने सिलेक्शन कर लिया है, हो सकता है आपको 15 दिन लगे हों, 20 दिन लगे हों इन सिलेक्शंस को बनाने के लिए, उनको शॉर्टलिस्ट करने के लिए। अब उनकी सीक्वेंसिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। सीक्वेंसिंग से मेरा मतलब है कि पहली पिक्चर कौन सी आएगी, दूसरी पिक्चर कौन सी आएगी, तीसरी पिक्चर कौन सी आएगी। अगर आप उनको प्रिंट कर रहे हो या अगर आप किसी मैगजीन में उनको डालना चाहते हो तो वो सीक्वेंसिंग आप करोगे अपनी Photo Story के बारे में। यानी कि पहली नंबर की पिक्चर, ओपनिंग पिक्चर जो है ये आएगी और उसके बाद ये वाली पिक्चर आएगी। जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे स्ट्रांग पिक्चर है आपकी स्टोरी की वो है फर्स्ट पिक्चर, यानी कि ओपनिंग पेज, यानी कि फर्स्ट इमेज। वो इमेज एक ऐसी इमेज होनी चाहिए जो दर्शकों को मजबूर कर दे कि वो उस Photo Story के अंदर घुसें और अगली पिक्चर तक जाएं, और फिर जब अगली पिक्चर पर जाएं तो वो ऐसे इंटरकनेक्टेड होनी चाहिए दूसरी पिक्चर से, जो आने वाली पिक्चर है और जो पिक्चर गई है, कि तीसरी पिक्चर पर भी आपका दर्शक जाने के लिए मजबूर हो। और ये काम कोई इतना आसान नहीं है, इसके लिए बहुत सारा एक्सपीरियंस चाहिए होता है। अगर आपको खुद ये करने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही है तो आप अपने दोस्तों की या अपने किसी सीनियर की हेल्प ले सकते हो। आप उनसे पूछ सकते हो कि मैं अपनी पिक्चर किस तरह से लेआउट करूं, किस तरह से उसकी सीक्वेंसिंग करूं और इनमें से अगर कोई ख़राब पिक्चर है तो उसको किस तरह से उसमें से निकाल दूं। तो कुछ पिक्चरें हो सकता है कि आपको निकालनी पड़े, कुछ पिक्चरें हो सकता है आपको ऐड करनी पड़े, लेकिन इसमें जितना ज़्यादा टाइम आप लगाओगे आपकी पिक्चर और आपका नैरेटिव और आपकी स्टोरी उतनी स्ट्रांग बनेगी। कई बार ऐसा होता है कि आपने बहुत अच्छी Photo Story करी है लेकिन उसकी सीक्वेंसिंग बेकार है, तो उसका ना सर बन रहा है ना पैर बन रहा है और वो कहानी कहीं किसी तरफ नहीं बढ़ रही है। तो ये जो Photo Story और ये जो इसकी सीक्वेंसिंग है वो कुछ इस तरह से है कि जैसे कि एक मूवी चल रही है तो पहला सीन कौन सा आएगा, दूसरा सीन कौन सा आएगा, तीसरा सीन कौन सा आएगा। शुरू में मुश्किल होगा लेकिन धीरे धीरे जब आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो आप खुद अपनी पिक्चरों की सीक्वेंसिंग उस तरह से कर पाओगे जिस तरह से वो सबसे बेस्ट तरीके से अपनी कहानी को दर्शाती हैं। अगली बात हमारी जो आती है वो ये है कि Photo Story के साथ आपका टेक्स्ट भी जाएगा।
आपकी एक स्टोरी भी जाएगी। उस स्टोरी को लिखना भी बहुत ज़रूरी है और उनको सही शब्दों में लिखना बहुत ज़रूरी है कि आप इस Photo Story को क्यों कर रहे हो, क्या कहानी है, किस लिए ये Photo Story करी जा रही है, क्या दिखाना चाहते हो, क्या दर्शाना चाहते हो। छोटे में एक पूरी कहानी लिखनी ज़रूरी है और हर पिक्चर के साथ एक कैप्शन होना भी ज़रूरी है कि उस पिक्चर में क्या हो रहा है, क्या था और कहाँ पर है। मतलब बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं, लेकिन फिर भी एक कैप्शन होता है एक Photo Story में, तो वो भी आपको प्रिपेयर करना होगा। उसके लिए आज के ज़माने में अपने दोस्तों से आप मदद ले सकते हो, चैट जीपीटी से मदद ले सकते हो, और अगर आप खुद अच्छे एक लेखक हो तो खुद भी लिख सकते हो कि आप क्या कहना चाहते हो, क्योंकि आपकी स्टोरी है, आपको पता है कि आप क्या कहना या क्या दिखाना चाहते हो। और वो भी आपकी Photo Story में जान डालती है, वो भी आपके Photo Story का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि फ़ोटो स्टोरीज़ कैसी होती हैं, दिखने में कैसी लगती हैं, कितनी पिक्चरें होती हैं और बाकी लोगों ने किस तरह की फ़ोटो स्टोरीज़ करी हैं, तो मैं नीचे एक लिंक दे रहा हूँ, मैग्नम फ़ोटोज़, इनकी एक वेबसाइट है, वहाँ पर जाकर आप दुनिया भर के जो बड़े बड़े फोटोग्राफर्स हैं उन्होंने जो फ़ोटो स्टोरीज़ करी हैं आप उनको देखो। आप दूसरों का काम देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब बात आती है कि फ़ोटो स्टोरीज करने का फ़ायदा क्या है। देखो, फ़ोटो स्टोरीज करने का फ़ायदा ये है, जहां पर आप सिर्फ एक स्टैंड अलोन पिक्चर में एक कहानी बताते हो, वहां पर आप एक इलेबोरेट तरीके से एक पूरी कहानी को पिक्चरों के द्वारा अपने दर्शकों तक पहुंचा सकते हो और उनको एंगेज कर सकते हो, उनको इन डेप्थ नॉलेज दे सकते हो किसी भी सब्जेक्ट के बारे में जिसके ऊपर आप Photo Story कर रहे हो। और इससे होता यह है कि आप इधर उधर कहीं भटकते नहीं हो, आप एक फोकस्ड डायरेक्शन में बढ़ रहे होते हो, मोर प्लान्ड वे में बढ़ रहे होते हो, और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि जब आप एक्चुअली में शूट कर रहे हो, पिक्चरों को किस तरह से सेलेक्ट करना है, पिक्चरों को किस तरह से एडिट करना है, पिक्चरों की सीक्वेंसिंग किस तरह से करनी है। तो as a photographer, as a person आप बहुत कुछ सीख रहे होते हो। तो Photo स्टोरीज करना एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज है अगर आप फोटोग्राफी में आगे बढ़ना चाहते हो और अपने आप को फोकस्ड रखना चाहते हो और अच्छा काम प्रोड्यूस करना चाहते हो। दूसरा रीज़न ये भी है कि जब आप एक Photo Story कर रहे होते हो तो maybe there is a cause behind it कि आप किसी ब्लाइंड स्कूल के बारे में कर रहे हो, so there is a cause behind it. तो बहुत सारी मैगजीन्स, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स और बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी हैं जो Photo स्टोरीज़ को पब्लिश करती हैं। वहाँ पर आप अपना काम दिखा सकते हो और अपनी आवाज़ को वहाँ तक पहुँचा सकते हो। और एज अ Photographer आप बहुत सारी चीज़ें फोटोग्राफी के बारे में भी सीखोगे और जो गलतियाँ आपने एक Photo Story करने में करी हैं, हो सकता है उसको आप अगली Photo Story में इम्प्रूव कर पाओ और अपने काम को बेहतर बना पाओ। जैसे प्रॉमिस करा था कि मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने एक Photo Story करी थी यूएई में। पहला स्टरलाइजेशन जब स्टार्ट हुआ था, जब कोविड हुआ था। आप इन पिक्चर्स को देखो, आपको काफ़ी कुछ समझ में आएगा कि एक Photo Story किस तरह से करी जा सकती है। अपने दिमाग में ये रखना याद कि ये पिक्चरें उस समय की हैं जब कोविड फैलना चालू हो चुका था और वो सारी फीलिंग्स जब स्टरलाइजेशन हो रहा था, चारों तरफ सन्नाटा था, चारों तरफ डर था, उस चीज़ को दर्शाने की कोशिश करी है इन पिक्चरों के द्वारा। आप देखो इन पिक्चरों को, have a look.